हेलो गुद मॉर्निंग स्टूडेंट तुड़ी आइविल एक्स्प्लेइन एक्सरसाइस टेंड पैज पैज नमबर अपना है ट्विंटी सिक्स ओके आज का यह जो वीडियो है इसमें आप उनको बताना है कि लार्गेस्ट या नमबर या फिर लार्गेस्ट या अच्छे नमबर या इसके लिए आपको पहले हंड्री तक कांटिंग निखनी होगी या फिर आपको अच्छे से लणने में होनी चाहिए होनी चाहिए फिस्ट क्लास के स्टुडेंट तो ओके आगे देखेंगा यहां पर जो हमारे स्मॉलेस्ट नमबर दी रखेंगा इसलिएगा जो ट्वैल है वह किसमें आता है 11 प्लाइन खें जो इलेवंज की जो लाइन उसके अंदर आता है 18 भी क्या है 11 की लाइन में आता है और 32 भी 11 की लाइन में आता है तो हम क्या करेंगे जो या तो पहले या तो भी नंबर से पता लगा लो कि यहां पर जैसे 12 है हमने जैसे यहां पर देखो काउंटिंग लिखी भी है तो काउंटिंग में पहले 12 आ रहा है 18 और 32 तो है तो यहां पर सबसे पहले क्या रहा है 12 जो सबसे पहले आ रहा है जो यानि कि कि आगे बने पीछे से चलता हो आ रहा है तो उसे हम क्या बोलेंगे smallest numbers बोलेंगे smallest मतलब सबसे छोटी डिजित होती है small digits होती होने बोलेंगे ओकी तो यहाँ पर दिखेगा 12 जो 12 है वो किसकी लाइट मारा 11 की लाइट में तो यहाँ पर जो smallest digit है वो कौनसी होगी अपनी 12 ओकी कौनसी डिखेगा 12 तो में यहाँ पर क्या लिखोंगी 12 ओकी अब यहाँ पर दिखेगा 77, 55, 62 अगर आपको डिखेट में नहीं आना तो कोई दिक्कत नहीं है हमें कहा करना है 10s की place value देखनी है 10s में देखेगा 7, 5, 6 तो इसमें सबसे छोटा कौनसा है 5 तो हम यहाँ पर कह लिखेंगे 55 ओकी अब next वाला देखेगा 84, 84 में देखेगा ओकी अब देखेगा 84, 86, 70 तो यहाँ पर हम 10s की place value देखेगा 8, 8, 1 तो इसमें से सबसे smallest कौनसा है 70 ओकी 33, 44, 55 अब यहाँ पर देखेगा 10s की place value 3, 4, 5 तो यहाँ पर देखेगा 3 3 क्या है सबसे smallest digit है क्योंकि 3 के रादे 4 आता है 5 आता है तो यानि की सबसे smallest का हो गया हो गया 33 तो यहाँ पर देखेगा 10s की place value देखेंगे 10s की place value left hand side में जो होती है उसे बोलते है जैसे कि 1, 5, 15 वैसे तो 19 है 56 है 15 है अगर आपको 100 ते counting हाती है तो आप अच्छे से पता लगा सकते हैं पर अगर नहीं आती है तो हमें क्या करना है 10s की place value left hand side जो हमारा left hand है उस side में time आया है तो हम क्या करेंगा 1s की place value देखेंगे 9 and 5 तो यहाँ पर 5 चोटा यानि 50 ओके फिर देखेगा 98, 99, 89, 89, 89 यानि कि 9 और 9 आया है फिर 8 आया है तो इसमें देखेगा 8 सबसे चोटा है तो यहाँ पर आया गा 89 ओके फिर देखेगा वापस से हम 10s की place value देखेंगे 5, 4, 7 इसमें क्या है 4 सबसे smallest digit है तो यहाँ पर क्या जाएगा 49 अब देखेगा 23, 34, 36 तो हम इसकी place value देखेंगे 2, 3, 3 तो यहाँ पर 2 क्या है तो यहाँ पर आएगा 23 फिर देखेगा 45, 44, 48 तो 45, 44, 48 में सब save में 44 आ रहा है तो हमें क्या करना है 10s की place value देखनी सारी 1s की place value 4 क्या है smallest जाते हैं यहाँ पर क्या आना क्या है 44 ओके फिर देखेगा 42, 51, 62 तो यहाँ पर देखेगा 4, 5, 6 तो यहाँ पर सबसे smallest क्या है 42 फिर देखेगा 6, 4, 5 तो यहाँ पर सबसे smallest क्या है 41 ओके तो इस तरीके से हमें क्या करना है जो हमारी place value है smallest की वो हमें चेक करनी है क भी smallest कौन सी है देखिएका next देखिएका 51 34 18 51 34 16 तो यहां पर देखिएका 5 3 1 तो यहां पर 16 क्या है smallest है फिर देखिएका 13 15 27 तो यहां पर क्या जाएगा 30 ओके यहां देखिएगा 66, 67, 65, 66, 67, 65, 65 तो यहां पर क्या जाएगा 67 ओके फिर देखिएगा 70, 69, 72 तो यहां पर 72 टाइम आया है तो हम इसकी 1's की place value देखिएगे तो यहां पर क्या जाएगा 0 and 2 तो यहां पर क्याएगा 70 अब देखिएगा 90, 92, 62, 68 तो 92 में 9 बड़ा है 6 और 6 डिवल बार आया है तो हम 1's की place value देखिएगे धियान दखना अगर 10's की place value में same digit आती है तो फिर हमें 1's की place value देखिए होती है जैसे कि 2 और 8 तो यहां पर 2 से बड़ा 8, 2 कह है छोटा, smallest है तो हम यहां पर कह लिखेंगे 62, 78, 85, 96 अब देखिएगा 7 8, 9 तो यहां पर 7 कह है smallest है तो 78 हो जाएगा 56, 52, 56, 42, 31 तो यहां पर देखिएगा 5, 4, 3 तो यहां पर क्या जाएगा 31 84, 14, 14 तो यहां पर 8, 1, 4 तो यहां पर कह एगा smallest 14, 62, 51, 77 तो यहां पर कौन से smallest होगा 6, 5, 7 तो यहां पर होगा 51 वन ओके अब यहां पर देखिएगा 49 42 56 तो यहां पर 49 42 56 50 40 44 आ रहा है यहां पर 5 आ रहा है तो 5 तो बढ़ रहा है तो हम इसको साइड में चलेंगे यहां पर 4 4 तो हम 4 4 से में देखिएगे बंस की ब्लीज पहले देखिएगे तो क्या होगा 2 तो यहां पर आजाएगा 42 ओके आगे देखिएगा नेक्स्ट जो है हमारा वो है हाँ तो अधिकी 31 47 67 तो 31 31 47 67 तो यहां पर देखिएगा 3 4 6 तो यहां पर कह जाएगा 31 इसमाले से तो हम यहां पर 31 लिखेंगे ओके अब नेक्स्ट जो हमारा है वो क्या है लार्गेश्ट लिजिश्ट लार्गेश्ट लिजिश्ट का मिन्स होता है कि बड़ी डिजिट कौन सी है ओके लार्गेश्ट का मिन्स क्या होता है बड़ी डिजिट कौन सी है तो यहां पर देखिएगा राइट दा largest number largest means क्या होता है कि जैसे की सबसे बड़ी डिजिट कौंची है largest कि means, okay, तो जिस सरीके से हम इसमें देख रहे हैं कि smallest में, उसी तरह से same वही इसमें करेंगे, तो यहाँ पर दीखेंगे 16, 36, 32, तो यहाँ पर 1, 3, 3, तो 3 और 3 सेम है, हमें बड़ी डिजिस निकालनी है, तो 16 क्या होगा है, smallest तो इसको side में तर देंगे, फिर हम इनकी क्या दिखेंगे, जब 10s के place value सेम है, तो हम 1s के place value देखेंगे, 6 and 2, तो यहाँ पे सबसे largest digit कौन सी हो जाएगी, 36, फिर देखेगा 13, 61, 73, तो यहाँ पे दे 8, 14, 25, तो यहाँ पे देखेगा 88, तो यहाँ पे 8, ओके, तो यहाँ पे देखेगा 8, 1, 2, तो यहाँ पे 8 से लागेज digit है, तो हम यहाँ पे क्या दिखेंगे 88, ओके, अब यहाँ ढ़ेकिकर 44, 45, 46, तो 44, 45, 46 ती तीनों की जो 10s place value है, वो 4, 4 है, तो हम क्या देखेंगे, तो बंस की प्लेश वेलु में क्या है 4, 5, 6, 6 क्या है बढ़ा है यहां पर आजाएगा 46, ओके अब यहां देखेंगे 74, 72, 73, तो यहां पर तीनों में क्या है 77 आया है 10th प्लेश वेलु तो हम वंस की प्लेश वेलु देखेंगे, वंस की प्लेश वेलु देखने के लिए 4, 2, 3, तो यहां पर 4 क्या है लारगेश जे तो 74, 48 पर देखेंगा 48, 60, 21, तो यहां पर जो देखेंगा वंस की प्लेश वेलु 4, 8, 2, तो यहां पर 60 क्या है सबसे ही लारगेश जे ओके, फिर देखेंगे, 36, 63, 79, तो यहां पर 3, 6, 7, तो सबसे लारगेश डिजिट कौन सी है, 79, ओके, फिर नेक्स वाला देखेंगे, 71, 76, 47, तो यहां 47 तो स्मॉलेश हो गया, क्योंकि 7, 7, 4, 4 स्मॉलेश है तो इसलिए, तो हम क्या करेंगे, 77 की place value, 1's place value देखेंगे, 1 और 6, तो यहां पर क्या जाएगा, 76, ओके, फिर देखेंगा, 57, 81, 62, तो 5, 8, 6, तो 5, 8, 6 में सबसे लारगेश डिजिट कौन सा है, 81, फिर देखेंगे, 14, 32, 90, तो यहां place value देखेंगे, 1, 3, 1, तो यहां पर 1, 1 तो क्या हो गया, smallest और 3 क्या हो ग देखेंगे, ओके, अब देखेंगे, 85, 59, 99, 85, 9, यहां पर देखेंगे, 99, ओके, अब जो next हो भी हमारी ऐसी ही होगी, same, तो अब यहां पर देखेंगा, यहां पर जो digits आईए, वो क्या आईए, 22, 34, 46, 22, 44, 22, 34, 46, तो 2, 3, 4, तो यहां पर क्या जाएगा, 46, यहां पर देखेंगे, 65, 59, 49, तो यहां पर कह जाएगा, 65, 54, तो यहां में के 65, पर देखेंगे, 39, 54, 87, तो 3, 5, 8, तो यहां पर क्या जाएगा, 87, अब यहां पर देखेंगे, 25, 27, 26, तीनों की जो place value है, वो same है, 10s में, तो हम 1s की प्लेस वेले देखेंगे 5, 7, 6, तो यहां पर क्या जाएगा 27, क्योंकि 7 सबसे बढ़ी है, फिर देखेंगा 63, 57, 56, 10s की प्लेस वेले देखेंगे 6, 5, 5, तो 5 और 5, उसी क्या आता है, smallest है, और 6 का है, लार्गेस जाए, तो हमें 63, यहां पर जो डिजिट आ है, तो यहां पर लिखेंगे 5, 4, 6, तो यहां पर कहाएगा 6, 86, ओके, नेक्स बारा देखेंगा 69, 91, 65, तो यहां पर देखेंगा 6, 9, 6, तो 6 से लार्गेस कौन सा है, 91, ओके, तो देखेंगा 42, 45, 85, तो यहां पर देखेंगा 4, 4, 8, तो 4, 4 तो क्या, smallest हो गया, और 85 क्यों ह लार्गेस्ट हो गया, फिर देखेंगा 58, 54, 56 है, सभी की जो 10th place value है, left hand side वाली, वो क्या है, यानि की same है, तो हम 1s की place value देखेंगे 8, 4, 6, तो यहां पर क्या जाएगा 58, अब देखें, 37, 73, 41, तो यहां पर 3, 7, 4, तो यह 3, 4, 7 में क्या है, 73 क्या है लार्गेस्ट है, फिर देखेंगे 19, 21, 23, तो यहां पर देखेंगे 9, 2, 2, 2, 2, 2, 2 क्या हो गया, same हो गया, तो यहां पर 1 की जो place value है, उसमें देखेंगे, तो क्या जाएगा 23, ओके, तो यह आपको क्या करना है, अपनी copy में and books में दौना में feel करना है,